पहले तो हम इसकी एक लिस्ट बनाएंगे कि इस लिस्ट में हम लोग क्या-क्या डीसी मशीन से काम कर सकते हैं। ठीक है, देखिए डीसी मशीन अगर नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि काम नहीं हो सकता है, समझिए पहले बात को। ठीक है, काम होगा। डीसी मशीन अगर नहीं है तो ऐसा नहीं काम नहीं, काम होगा, बट कैसा होगा काम? स्लो होगा। मतलब ये काम को क्या क्या करता है? फास्ट, इसलिए हमें इसकी आवश्यकता पड़ती है। भाई सिंपल सी बात है, अगर आपके पास बाइक या कार नहीं है और आपको कहीं जाना है तो क्या जा नहीं सकते? क्या पैदल भी जा सकते हैं, बस क्या होगा, समय ज़्यादा लगेगा। आपको चौराहे तक जाना है, आप पैदल चले जाइएगा, आधा घंटा लगेगा। और अगर आप e rickshaw, auto, car, motorcycle लेंगे, जल्दी पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो डिपेंड है कि ये एक काम को हमारे आसान कर देती है और आज के डेट में हमें इसकी आवश्यकता पड़ती है। इतना समय है नहीं कि कोई हमारे पास फ़ोन आए, उसकी बैटरी चार्ज करें, फिर उसको ऑन करके देखें, बहुत टाइम लग जाता है उसके अंदर। इससे कि आप फटाक से चेक करो कि कस्टमर इतना उसके अंदर पेशेंस नहीं होता है, वो कहता है भैया हमारे एक घंटे दो घंटे में फ़ोन बना के दो, कुछ भी करो। यही तो है कंडीशन मार्केट की। तो पहले हम एक लिस्ट बनाते हैं कि ये मशीन से हम क्या-क्या काम कर सकते हैं। ठीक है, मोबाइल को बिना बैटरी के ऑन करना, मोबाइल को बिना बैटरी के ऑन करना, बैटरी नहीं है डीसी में लगा के ऑन कर सकते हैं। दूसरा वर्क, मोबाइल बैटरी को बूस्ट करना, हाँ हाँ वही चार्ज करना, शॉर्टिंग रिमूव करना भी। शॉर्टिंग क्या कर सकते हैं हम इससे, डीसी मशीन से हटा भी सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं, हाफ, फुल और एक्टिव तीनों। फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर की समस्या है या नहीं है, हम यहाँ से डीसी मशीन से चेक कर सकते हैं। प्रॉब्लम को हम लोग चेक कर सकते हैं, प्रॉब्लम को हम लोग जान सकते हैं कि इसके अंदर खराबी है या फिर नहीं खराबी है। लिख लिया भाई। तो इतनी हमने एक लिस्ट बना ली कि इतने सारे काम हम डीसी मशीन से कर सकते हैं। अब मेरी बात समझिए, पहले यहाँ पे हम लोग ये भी सीखेंगे, सिक्स पोर्ट चार्जर भी सीखेंगे, मल्टीमीटर से भी काम सीख रहे हैं। तो कहने का मतलब हम एक चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं रहेंगे कि नहीं नहीं हम डीसी मशीन के ऊपर डिपेंड है या फिर हम मल्टीमीटर पे पूरे डिपेंड है या सिक्स पोर्ट चार्जर पे डिपेंड है। हमेशा हमें क्या चेक करना है, क्रॉस चेकिंग, कि अगर हमको समझ में आता है कि मल्टीमीटर से शॉर्टिंग है तो एक बार हम डीसी पे भी चेक कर लेंगे, या हमने डीसी पे चेक किया फ़ोन को तो एक बार क्या करेंगे हम मल्टीमीटर से भी चेक कर लेंगे। इस तरीके से हमेशा क्रॉस चेक करके हमें काम करना होता है। समझ में आई बात कि नहीं आई? कई बार मशीन वगैरह भी आपकी ख़राब हो जाती है, कई बार मल्टीमीटर भी आपका सही रीडिंग नहीं देता, होता है कि नहीं होता है? हाँ, तो उसके चक्कर में पता चले कि तुम सही वाला फ़ोन ख़राब कर डालो एक ही भरोसे। तो हमेशा ये नियम लगाना है, तो क्या करना है, क्रॉस चेक करना है हमेशा, ये ध्यान रखिएगा। लिख लिया ना, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं कि हम डीसी मशीन कौन सी हम लोग परचेज करेंगे, कितने रुपए की मिलती है, और फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे कि डीसी मशीन को सेट कैसे करना है, ठीक है, और बाद में उसका यूज़ देखेंगे। तो देखो डीसी मशीन कई क्वालिटी की आती है, चलिए हम लोग देखते हैं। जैसे 12 वोल्ट 2 एम्पियर, पहले जो लोग ये लोग रिपेयर करते रहे आप लोग थी आपके पास ये वाली ना, ये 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 आती थी, ये और एक ये ऐसे आती थी, ये ये 12 वोल्ट 2 एम्पियर की थी, लगभग 800 रुपये के आसपास आपके पास सात सौ आठ सौ के आसपास मिल जाती थी। कितने लोगों ने चलाया है इसको? बस 3-4 लोगों ने। तो ये जब तक कीपैड फ़ोन आते थे चाइना, सैमसंग, नोकिया वाले, तब तक तो इसका यूज़ था, अच्छे से खूब लोगों ने बहुत यूज़ किया, हम लोगों ने भी यूज़ किया। लेकिन आज के डेट में इसका यूज़ नहीं, क्योंकि मैं फाइव जी फ़ोन आ गए हैं, हाई एम्पियर वाले आ गए हैं, तो ये मशीन अब कोई काम की नहीं है। सो बाजी में एक रखना हो दुकान पे तो एक रख लीजिएगा कि हमारे पास एक और मशीन है 800 रुपये की, है कि नहीं? हम इससे भी चेक करेंगे, इससे भी चेक करेंगे, इससे भी चेक करेंगे, है ना। तो ये तो होगी आपकी कोई काम की नहीं है। एक आती है आपकी 30 वोल्ट 3 एम्पियर, तो अगर आपका बजट सस्ता है तो आप ये ले सकते हो, लगभग आपको ये पड़ेगी 3000 के आसपास। एक आती है आपकी 30 वोल्ट 5 एम्पियर, एक आती है 5 वोल्टेज 5 एम्पियर, ले सकते हो। एक आती है 30 वोल्ट 10 एम्पियर। तो अब 5 वोल्टेज वाले अगर ओनली फॉर मोबाइल का भी काम करना है तो भी अभी ये काम की नहीं है, 5 वोल्ट 5 एम्पियर, क्योंकि अब जो फ़ोन आए उनके अंदर टर्बो चार्जिंग का सिस्टम आ गया है। कैसा आ गया है? टर्बो चार्जिंग का आ गया है, जो स्टार्टिंग में 5 वोल्ट लेते हैं एम्पियर, तो जो टर्बो चार्जिंग है उसमें क्या है कि 9 वोल्ट की भी सप्लाई चाहिए होती है, 12 वोल्ट की भी सप्लाई चाहिए होती है, और आप डीसी मशीन लेके बैठे हो 5 वोल्ट वाली, तो काम होगा क्या? ये भी काम के नहीं। तो यानी कि दो मशीनें 3 एम्पियर जब आप इतना खर्च करोगे तो इसको भी आप कैंसिल करो, ये ये लगभग आपको मिलेगी 4500 के आसपास, 30 वोल्ट 5 एम्पियर। ये 10 एम्पियर का भी कोई काम होता नहीं है मोबाइल के फील्ड में। अगर आप एंड्रॉयड टीवी वगैरह रिपेयर करते हो तो फिर आप 10 एम्पियर की भी मशीन ले सकते हो, लगभग ये पड़ेगी 8 या 9 हज़ार रुपये के आसपास की। मोबाइल में इसकी आवश्यकता नहीं है। मोबाइल में कौन सी आवश्यकता है आपकी? 30 वोल्ट 5 एम्पियर, ठीक है। तो इसमें क्या है, आपका टर्बो चार्जिंग सिस्टम भी चेक हो जाएगा कि 9 वोल्ट है, 12 वोल्टेज है, 18 वोल्टेज है, 22 वोल्टेज, 30 वोल्ट तक। इन केस अब कभी लैपटॉप भी रिपेयर करना चाहे या अपना दुकान पर जो लैपटॉप चार्ज करना चाहे या चेक करना चाहे तो 19 वोल्ट की सप्लाई होती है लैपटॉप को, तो लैपटॉप भी लगा सकते हो। इन केस आप कोई चार्जर रिपेयर करना चाहते हो तो भी ये काम कर जाएगी।
हो सकता है कि बहुत सारे बारह वोल्ट की, की सर्किटें यूज़ होती हैं घरों में, सेटअप बॉक्स हो गया, ऐसे बहुत सारी डिवाइसें होती हैं बारह वोल्ट से जो चलती हैं, तो उनको भी आप रिपेयर कर सकते हो अगर इस वाली डीसी मशीन आप लेते हो तो। मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर के लिए भी ये काम करेगी। समझ आई बात? तो ये वाली आपको लेनी, और ये कितने की पड़ेगी? समथिंग पैंतालीस सौ। कई सारी कंपनी आती है, मैकेनिक आती है, कोराड आती है, अपने यही लगी है, मैकेनिक लगी है और कोराड लगी है। तो इन है? अरे गारंटी किसी की नहीं होती है, ठीक है। आती गारंटी बताओ भाई, ठीक हम देख लेते हैं, गारंटी किसी की नहीं है, हैं? अब खराब हमारे पास अपने यहाँ तो कई सारी खराब हो जाती है, कई सारी हम लोग बना लेते हैं, कुछ सामान होता है इधर उधर करके बन जाता है एक दूसरे से निकाल के। ना गारंटी इसकी होती है, ये इतनी महंगी आती है पचपन छप्पन सौ रुपये की, इसकी भी गारंटी नहीं आती है, ना छोटी वाली गारंटी आती है। गारंटी के मामले में कुछ नहीं है कि माइक्रोस्कोप वगैरह ये आती है, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। समझ आई बात नहीं? तो गारंटी वाला काम नहीं है। मिलता गारंटी बताओ पहले। आप कवर लेने जाते हो गारंटी मिलती है? टेम्पर लेने गारंटी मिलती है बताओ पहले? माइक स्पीकर लेने तो गारंटी मिलती है भाई, खराब हो गए। हम लोग ऐसी लाते हैं कहो दस दस कहो पीस की पूरा का पूरा स्लॉट ही कहो खराब निकल जाए, तो गारंटी नहीं है, आप लोगों को खुद ही पता है। हाँ चार्जर तो गारंटी मिल जाती है, हाँ लाइट चार्जर में छः महीने पाँच महीने के साल, लेकिन इसमें हो सकता कोई तुमको दे दे, बात एक अलग है, और देगा भी तो ऐसे करके देगा कि पैंतालीस सौ की है, एक काम करो दस हज़ार दे दो, दो साल गारंटी है। होता है नहीं ऐसे? ऐसे लोग कर लेते हैं। हम खुद यहाँ पे तुमको सब बता रहे हैं कि ये वाली मशीनें खत्म हो चुकी हैं, बारह वोल्ट वाली, बारह वोल्ट टू एम्पियर अब नहीं काम की कीपैड वाले फ़ोन। अब कीपैड फ़ोन वाले लोग ही नहीं बचे ज़्यादातर। अब बताओ कितने लोग कीपैड फ़ोन चलाते हैं इसमें? मुश्किल से एक ही दो लोग होंगे, कोई नहीं है। तो डीसी मशीन का क्या करोगे बताओ? ठीक है, तुम्हारे लिए एक अच्छा ऑप्शन है, हमारे घर पे एक बैलगाड़ी खड़ी है मैं बाबा की, वो ले जाओ आके, ठीक, फ्री में मैं तुमको दे देंगे। गाड़ी है भाई, है कि नहीं है? चल, चलती नहीं बताओ पहले, जा सकते हो। पहले तो लोगों की शादी बैलगाड़ी से होती थी, वैसे जाते थे, हैं? पूछना जाके अपने पिताजी से या बाबा से, अपने जो भी ताऊ जी से, ठीक है, ले जाओ मेरे यहाँ से और अपनी शादी कर लो बढ़िया आराम से। भाई मेरे अब वो जमाना चला गया, उसका कोई मतलब नहीं बनता। भले ही आपके पास मशीन रखी है कुछ भी है, ऐसे सब लोगों के पास में घर में कुछ पुराना सामान पड़ा होगा, जैसे किसी का अभी लालटेन पड़ी होगी, है कि नहीं है? तो लालटेन का कोई काम है? आप बताओ पहले, कितने लोग चलाते हैं लाइट बताओ भाई। लालटेन में मिट्टी तेल तो मिलता नहीं है ना यार उसका, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें पड़ी हैं। तो भैया वो मशीन हो गई कबाड़, ठीक है, कोई काम की नहीं मशीन है, वो बेकार हो गई है, फेंको उसको। या फिर सोबाजी में बढ़ाते रहो, दहेज बढ़ जाएगा एक दो लाख, ठीक, उनका कोई मतलब नहीं बना, भले ही आपके पास रखी है, मतलब ही नहीं उसका। ठीक है भाई, समझ में आया? और ये सब चीज़ें हैं कि क्या खराब हो सकता है बिना चेक किए भैया हम नहीं बता सकते हैं। हो सकता है तो भाई मोहल्ले वोहल्ले में या कोई अदर इंस्टीट्यूट वाला बताने दे, हमारे अंदर ऐसी कोई क्षमता या पावर नहीं है जादू वाला है। कौन सी खरीदनी है? ठीक, हाँ, तीस वोल्ट पाँच एम्पियर ये खरीदनी है। और इसमें भी देखो, पहले की जो मशीन आती थी उसके अंदर ये M one, M two, M three, M four करके ऐसे नहीं आते थे, एक ही मशीन रहती थी, एक ही रेगुलेटर था, उसी को बार बार सेट करना होता था। लैपटॉप है, तीन वोल्ट है, पाँच वोल्ट है, उन्नीस वोल्ट है, तो कई बार क्या होता लैपटॉप बनाते थे और पता चला उन्नीस वोल्ट सेट उसी में लगा दिया, मोबाइल ऑन किया, दे गया धुआं वो, समझे? तो उसमें क्या दिमाग में बात है, जैसे कई बार आप भी होता ना मल्टीमीटर जैसे चेक करते हो, चेक करना वोल्टेज और मल्टीमीटर आपका बजर मोड पे सेट है, है कि नहीं? कई बार क्या नाम करके डीसी सेट है और अब चेक कर रहे हो उस पर, तो कहने का मतलब ये माइंड में नहीं रहता है, तो <laughs> उस कंडीशन में क्या होता है, वो डिवाइस गई काम से, कई मोबाइल खराब हो गए। अब खैर अच्छा कर दिया इसके अंदर, मशीन के अंदर चैनल दे दिए गए हैं अलग अलग कि आप इन पर सब पे सेट कर सकते हो, एम वन एम चार चैनल, ठीक है, किसी किसी में पांच भी दिए गए हैं, ठीक है। ये बटने लगी, देखो डीसी लगी है, हाँ, तो इस पर अब आपको वोल्टेज सेट कर लेना है, ठीक है, अभी सेट करना बताएंगे बस। अब आपको रेगुलेटर वाला काम नहीं करना, एक बार सेट कर लिया, काम हो गया जाके। तो मतलब समझ में आया कौन सी खरीदनी है? एंड्रॉयड टीवी वगैरह बंद, अगर बंद, अगर आप रिपेयर करो भविष्य में तो तीस वोल्ट टेन एम्पियर खरीद सकते हो, अपने आप रखी होगी, पता नहीं कहाँ रखी है ना। ये दिख रहा है प्रॉपर, इधर वी दिख रहा है हल्का सा, मशीन में अपने आसपास रखी है, उस पर देख लीजिएगा। ये वी है, इसका मतलब वोल्टेज, और ये ए है, इसका मतलब एम्पियर, ठीक है। इधर वाला वोल्टेज है, इधर एम्पियर। एम वन ये चैनल का नाम है, M two, M three, M four, चार चैनल है। ये आपका आउटपुट है, ये आपका एडजस्टमेंट करने वाला है, वोल्टेज को सेट करना और एम्पियर को सेट करने के लिए। ये बटन है लेफ्ट एट राइट, ये नंबर का लेफ्ट और ये राइट के लिए, और ये कंट्रोलिंग के लिए वोल्टेज एम्पियर आप क्या सेट करना चाहते हैं। ये आपका प्लस दिया गया, ये क्या दिया गया है, माइनस, ठीक है। इसके बाद लॉक करने का, ये सेट करने के बाद आप एक बार इसको लॉक कर दीजिएगा। इसके बाद क्या दिया, O V P, over voltage के लिए सर्किट दी गई है। इसके बाद यहाँ पे बटन क्या है, ऑन ऑफ, क्या है देखो, और है, ऑन ऑफ है ना? हाँ, तो ऑन ऑफ है, इससे वोल्टेज क्या होगा? आउट। मतलब यहाँ पे सेट रहेगा, जब तक ये वाली बटन नहीं दबाओगे तब तक वोल्टेज इस वायर पे नहीं आएगा। और इससे आप ऑन ऑफ कर सकते हो मशीन को। एक बार ऑन करके दिखाइए, इसी ऑफ करके। नहीं, इससे नहीं, बटन नीचे तक ही ऑफ ऑन, ठीक है। ऊपर वाला वोल्टेज है और ये तो फोन को ऑन होने के लिए कितना वोल्टेज चाहिए? 3.7 से 4.2। तो यहाँ पे हम सेट करेंगे 4.2 वोल्टेज और 3 एम्पियर। कितना? 4 पॉइंट। तो ये वाली बटन दबाएं, कौन सी? ये वाली दबाइए, ये। अब लेफ्ट में लेके आइए, लेफ्ट वाली बटन। हाँ, अब डिजिट इसको सेट करिए 420, ये लॉक कर दीजिए, लॉक, हाँ, एम्पियर। अब एम्पियर सेट करिए दोबारा से, नीचे, नीचे आइए, फिर से दबाइए, ठीक है, लॉक, लॉक हो गया। अब ये क्या हो गया? सेट हो गया 4.2 वोल्टेज 3 एम्पियर। अब जब तक हम यहाँ पे बटन नहीं दबाएंगे तब तक यहाँ से वोल्टेज नहीं आएगा। मल्टीमीटर लगाओ यहीं पे, वो भी देखे बगल में। मल्टीमीटर कहाँ सेट करेंगे? बजर मोड पे है। वोल्टेज चेक करना है तो कहाँ पे? ठीक है, आउट, आउट करो, ऑन ऑफ आ गया 4.2, वही है 4.2 वोल्टेज आ गया तार के अंदर। अब यहां से आउट होगा, ऑन ऑफ दबाइए, ऑन ऑफ वाले। अब देखिए क्या रह गया वहां पे? जीरो। जब तक ये ऑन ऑफ नहीं होगा तब ये यहां से, तब तक वोल्टेज क्या होगा? आउट नहीं होने वाला है। बात समझ में आई कि नहीं आई? अभी आपको पाँच पाँच दस दस करके प्रैक्टिकल के टाइम पे आपको सेट करना सबको पास में आके सिखा दिया जाएगा, ठीक है। जो भी कंफ्यूजन रहेगी अब वहाँ सीख लीजिएगा। तो पहला हमारा एम टू सेट हो गया। अब हमको एम वन सेट हो गया, अब हमें कौन सेट करना? M two. हमें मान लो अपना लैपटॉप चलाना है, तो लैपटॉप के लिए हमें क्या चाहिए? उन-, उन्नीस, उन्नीस वोल्टेज पाँच एम्पियर सेट करिए एम टू पे। उन्नीस चार सेट है तो ऑलरेडी सेट है। उन्नीस, उन्नीस नीचे पाँच, ठीक है, लॉक। इसके बाद ऑन ऑफ दबाएंगे तो मीटर पे दिखाई देगा, आ गया उन्नीस, उन्नीस वोल्ट आ गया ना, यानी कि अभी इससे आप उन्नीस वोल्ट आउट हो रहा है। यहाँ पे मोबाइल को लगाएंगे तो क्या होगा?
हाँ बिल्कुल है भाई, खराब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाँ अब हमको सेट करना है एम थ्री। मान लीजिए हमें कोई बारह वोल्ट की डिवाइस को चलाना है, ठीक है, बारह वोल्ट तीन एम्पियर, तो एम थ्री पर सेट करिए, बारह वोल्ट तीन एम्पियर, बारह जीरो, ओके, तीन, लॉक, आउटपुट आया बारह, ठीक है। अब मान लीजिए कि हमको चेक करना है मशीन काम कर रही कि नहीं कर रही, जीप से है, जीप वाले भी तो हैं, सब हम इसी से बता देंगे तो जीप का क्या होगा बताओ भाई। <laughs> तो एम फोर पे हमें करना है एक वोल्टेज, मतलब कोई भी बहुत छोटी कोई डिवाइस हमें फ़ोन के अंदर ऑफ शॉर्टिंग वगैरह निकालनी है कुछ भी है, तो एक वोल्ट तीन एम्पियर। अभी हम आपको बताएंगे ना सब चीज़ें। जीरो तीन एम्पियर ऑलरेडी है, आउटपुट दबाइए, आ गया एक वोल्टेज। तो अब हमारे चैनल सेट हो चुके हैं। अब आपको बार बार ये सब सेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो एम टू दबाएंगे, एम वन दबाएंगे तो क्या होगा, मोबाइल ऑन होगा। लेफ्ट, हाँ एम टू में लैपटॉप बारह वोल्टेज, ठीक है, इसके बाद वन वोल्टेज। तो कहने का मतलब अभी हमारी मशीन सेट हो चुकी है, जो भी हमें काम करना है उस पर बटन दबाना है और ऑन ऑफ वाली बटन दबानी है, वोल्टेज आपके पास सही है। समझ में आई बात की नहीं आई? बिल्कुल सरल है, इससे सरल क्या है।